हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विद्युत से संबंधित प्रश्न हल करना सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, आपके सामने सवाल है कि 20 ओम, 24 ओम तथा 30 ओम प्रतिरोध वाले तीन तार श्रेणी क्रम समांतर क्रम में जुड़े हैं, तो प्रत्येक दशा में तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, इस प्रश्न को आप कैसे हल करेंगे, तो पहले आपको तो पता होना चाहिए कि श्रेणी क्रम का फार्मूला क्या होता है। यहाँ पे श्रेणी क्रम का देखिए फार्मूला क्या होता है, श्रेणी क्रम यानी जब प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़ा होता है तो तुल्य प्रतिरोध का फार्मूला होता है R equal to R one plus R two plus R three dot dot dot, इसी तरह और प्रतिरोध जुड़ा रहेगा तो जोड़ देंगे। जब समांतर क्रम में जुड़ा होता है, समांतर क्रम, जब समांतर क्रम में प्रतिरोध जुड़ा होता है तो उसका फार्मूला होता है कि एक बटा के आर इक्वल टू एक बटा के आर वन, एक बटा के are two plus एक बटा के आर थ्री. ये मेन फार्मूला है, तो इसी फार्मूला पे आपको सवाल लगाना है। तो फ्रेंड्स देखिए, आपका सवाल दिया है कि 20 ओम, 24 ओम, 30 ओम, यहाँ से आप आर वन का मान कितना है, देखिए 20 ओम है तो यहाँ पे लिखेंगे 20 ओम। फिर इसके बाद are to का मान कितना है फ्रेंड्स, are to का मान है 24, तो 24 ओम लिखेंगे, 24 ओम। फिर आर थ्री का मान कितना है, आर थ्री का मान है 30 ओम। ये अपने मन से ले लिया जाता है, ठीक है, R one R two R three. अब यहाँ पे तुल्य प्रतिरोध का मतलब होता है कि कैपिटल आर का मान ज्ञात करना है। देखिए पहला स्टेप में आपको क्या करा है सवाल में कि श्रेणी क्रम में जुड़ा है, तो यहाँ पे श्रेणी क्रम लिखेंगे, श्रेणी क्रम, और श्रेणी क्रम फार्मूला क्या होता है, आर बराबर होता है R one R two R three. देखिए आर वन का मान बीस है तो बीस रखेंगे प्लस करेंगे, are to का मान चौबीस है तो चौबीस रखेंगे प्लस करेंगे, आर थ्री का मान तीस है तो तीस रखेंगे और इसको जोड़ेंगे। देखिए ये चार हो जाएगा, दो दो चार तीन सात, चौहत्तर, यानी कितना होगा आपका चौहत्तर ओम। तो जब इन तीनों प्रतिरोधों को आप श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो उस समय आपका कितना आ जाएगा फ्रेंड्स, चौहत्तर ओम होगा। देख लीजिए फ्रेंड्स, यानी इन तीनों प्रतिरोध को आप जोड़ेंगे चौहत्तर ओम हो जाएगा। चलिए अब अगला देखते हैं समांतर क्रम में, यानी समांतर क्रम में कितना होगा, तो यहाँ पे दूसरा नंबर आपका है समांतर क्रम, समांतर क्रम, समांतर क्रम का फार्मूला क्या होता है, एक बटा के आर बराबर एक बटा के आर वन, एक बटा के are to, एक बटा के आर थ्री, और यहाँ पे इसका मान रख लेते हैं। वन अपान आर वन का मान कितना है फ्रेंड्स, बीस है तो बीस रखिए, are to का मान कितना है चौबीस है तो चौबीस रखिए, आर थ्री का मान कितना है तीस है तो तीस रख लीजिए। अब फ्रेंड्स इसको जैसे भिन्न का जोड़ घटाना हल करते हैं उस तरह भिन्न का जोड़ हल कर लीजिए। देखिए बीस, चौबीस और तीस, इन सब का जब आप एलसीएम निकालेंगे फ्रेंड्स तो आपका आएगा सात सौ इसका एलसीएम निकाल लीजिएगा सात सौ बीस, इसका इसमें भाग देंगे, यानी भिन्न का जैसे जोड़ा हल करते हैं तो बीस का भाग इसमें देंगे तो जीरो कितना बार छत्तीस हो जाएगा, यहाँ पे छत्तीस होगा। चौबीस का भाग सात सौ बीस में दीजिएगा, कितना आएगा फ्रेंड्स, तीस आएगा, तीस का गुणा एक में करेंगे तीस हो जाएगा, प्लस तीस का भाग देंगे कितना आएगा चौबीस, चौबीस का एक में करेंगे चौबीस। तो फ्रेंड्स जैसे भिन्न का जोड़ घटाना हल करते हैं उसी तरह आप अपने हिसाब से इसको हल कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए छत्तीस, तीस और चौबीस को जब आप आपस में जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा नब्बे, ठीक है, नब्बे बटा के सात सौ बीस। इसको कटा के आप छोटा कर लीजिए, देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, नौ एक नौ, नौ आठ है बहत्तर, यानी कुल मिलाकर एक बटा के आठ। देखिए एक बटा के आर, एक बटा के आर और एक बटा के आर का मान कितना है, एक बटा के आठ। तो फ्रेंड्स अभी आपका आंसर नहीं आया, देखिए एक बटा के आर है, इधर एक बटा के आठ है, तो इस आर को ऊपर करिए पलट दीजिए, तो इधर से आठ भी पलट जाएगा, तो आठ पलटेगा और ये हो जाएगा ओम में, यानी कि आठ ओम। तो फ्रेंड्स जब इन तीनों प्रतिरोधों को आप समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो आपका प्रतिरोध कितना आ जाएगा, आठ ओम, और श्रेणी में जोड़ेंगे तो कितना होगा आपका चौहत्तर ओम। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप प्रतिरोध से संबंधित सवाल को आसानी पूर्वक से लगा सकते हैं।